अपने शुरुआती 24 घंटे में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाली KGF Chapter 2 का जो टीजर रिलीज हुआ उसने तो इतिहास ही रच दिया। अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूं इसने 125 मिलियन व्यूज क्रॉस कर दिए हैं और तकरीबन 7 मिलियन प्लस इसके ऊपर लाइक्स आ चुके हैं। और ऐसा क्या है कि भाई लोग इसको और ज्यादा देख रहे हैं, इसको पसंद कर रहे हैं। देखो मेरे हिसाब से तीन रीजन है जिससे मतलब इस मूवी को या फिर इसके टीजर को सबसे ज्यादा पसंद किया जा रहा है। पहला रीजन, जब केजीएफ चैप्टर 1 आया था तकरीबन दिसंबर 2018 में, इसको दो साल हो गए, तो तब से लोगों के अंदर इसके सेकंड पार्ट का मतलब इंतजार करते करते उस पीक लेवल पे पहुंच चुका है इनका इंतजार कि ये समझ लो कि लोहा गर्म था उसके ऊपर हथौड़ा मारने वाला काम किया है इसके टीजर ने। जब बाहुबली वन आई थी तो उसके बाद लोग जानना चाहते थे कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा और उसके बाहुबली टू का इंतजार कर रहा था पूरा देश। ठीक इसी तरीके से KGF Chapter 2 का जनता को इंतजार था और जैसे इसका टीजर रिलीज होता है इसने यूट्यूब को हिला के रख दिया। सेकंड रीजन मुझे लगता है कि साउथ मूवीज के जो मेकर्स हैं वो अच्छे से जानते हैं कि भारत की जनता को क्या देना है, क्या उन्हें एंटरटेनमेंट देना है। उन्हें अपने कंटेंट पर यकीन है, वो जो भी बनाते हैं वो एंटरटेनमेंट के फोकस से बनाते हैं, मतलब कि उनमें कोई प्रोपागेंडा नहीं होता और जो भी होता है उनका ओरिजिनल होता है। भले ही उनका फाइटिंग सीन जो होता है या फाइटिंग सीक्वेंस जो होता है वो उनका अलग है, यूनिक है, हम उसको एक्सेप्ट करते हैं। वो सारी चीजें साउथ मूवीज के या साउथ मूवी के मेकर्स हैं वो भली भांति जानते हैं कि भैया भारतीय जनता क्या चाहती है। और जिसका थर्ड रीजन है, मुझे सबसे ज्यादा यही फैक्टर लगता है कि हाँ इसकी वजह से ज्यादा जनता जो है वो KGF Chapter 2 की तरफ आकर्षित हो रही है, क्योंकि लोगों को बॉलीवुड के ऊपर से विश्वास उठ गया, उन्हें यकीन हो चुका है कि बॉलीवुड खुद का कुछ तो लाएगा नहीं और उसमें जिस तरीके का एक घटिया प्रोपोगंडा चलाया जाता है, जैसे घटिया मानसिकता उसके अंदर दिखाई जाती है या फिर वही रिपीटेड कंटेंट वो चलाते हैं, मुझे लगता है कि यार सबसे बड़ा फैक्टर इस बॉलीवुड फैक्टर ने ही मैं कहूंगा कि यहाँ KGF Chapter 2 को आगे बढ़ाने में मदद की है। ऐसा इसलिए नहीं कि मुझे केजीएफ से प्यार है, बल्कि आप देख सकते हो कि कुछ सालों पहले जो भी मूवीज आई हैं बॉलीवुड के अंदर उन्होंने कितना बढ़िया कोई काम किया है या नहीं किया, आपके सामने खुद रिकॉर्ड है, खुद आप देख सकते हो कि हाँ भाई क्या हुआ इनमें। अब बात करते हैं जो भी इसमें फाइटिंग सीन दिखाए गए उसमें कुछ लॉजिक की बात हो रही है। देखो यार कुछ जो मूवीज होती हैं उनके अंदर लॉजिक यूज नहीं करना होता, वो एंटरटेनमेंट के पर्पस से बनाई जाती है, तो केवल उसको एंटरटेनमेंट के ही तौर पे नजर देखा करो। मूवी जो होती है वो एक तरीके से काल्पनिक लाइफ को या काल्पनिक दुनिया को रिप्रेजेंट करती है, जो रियल लाइफ में पॉसिबल नहीं हो सकता उसे काल्पनिक दुनिया में पॉसिबल करके लोगों को एक तरीके से एंटरटेनमेंट देने की कोशिश की जाती है। और जो भी लॉजिक की बात कर रहे हैं इस सीन को लेकर, देखो यार इसके जो मेकर्स हैं, केजीएफ के जो मेकर्स हैं, क्या उनको पता नहीं कि फिजिक्स क्या है या ग्रेविटी क्या है? सब उनको अच्छे से पता है। बावजूद ये जानते हुए भी उन्होंने ये सब चीजें क्यों की? क्योंकि यार जनता को ये पसंद है, उन्होंने जनता के एंटरटेनमेंट के पर्सपेक्टिव से ये चीज डाली है, क्योंकि ज्यादा अच्छी लगती है। जब थिएटर में जाएंगे तो एकदम से जो होला उठेगा उसको देखते हुए इन्होंने ये चीज डाली है। यार ये चीज तो कोई भी गलत नहीं है। अब देखो यार बहुत कम मूवीज ऐसी होती हैं जिन पे दिल से पैसा खर्च करने का मन करता है और केजीएफ उन्हीं मूवीज में से एक है। और सच कहूं यार ये मूवी डिजर्व करती है कि आप लोग जाके इसको थिएटर्स में ही देखें। ये कोई पायरेसी को मतलब सपोर्ट ना करें, इसको बढ़ावा ना दें, या फिर अपना एक्सपीरियंस खराब मत करना यार। जब आप इसको ऐसे किसी साइट से डाउनलोड करके देख ले तो यार सच में तुम्हारा ही दिल दुखेगा कि यार घटिया प्रिंट में देख ली, बहुत खराब था, बहुत ये गलत चीज है। और जो भी साउथ की मूवीज हैं, मैं ये कह सकता हूं कि जो थिएटर से एक बार लोग जो हट चुके थे, पेंडेमिक जब स्टार्ट हुआ था और जब थिएटर बंद कर दिए गए थे, अब थिएटर्स को ओपन किया गया और एक सीट छोड़कर एक को बिठाया जा रहा है, तो वहां पर जनता का बहुत कम आना हो रहा है। बिल्कुल जब मैं 1984 वंडर वुमन देखने गया तो वहां पर केवल मतलब आठ दस बंदे, दस नहीं क्या कह रहा हूँ, आठ लोग ही वहां पर थे। ऐसे टेनेंट के अंदर हाल था। और ऐसे ही उस मूवी का तो नाम क्या लूं, इंदू की जवानी जैसी मूवी है, उसके बारे में बात करते हैं। तो जैसे ही लोगों का क्रेज खत्म हो चुका था इसके अंदर जाने का, थिएटर्स के अंदर, तो मुझे लगता है कि जो साउथ की मूवीज हैं वो लोगों को आकर्षित करेंगे यहाँ पर आने के लिए, क्योंकि बॉलीवुड की अपनी औकात तो है नहीं कि भी यहाँ भी जनता को लेकर आए थिएटर की तरफ। इंदू की जवानी जैसी मूवीज अगर रिलीज करोगे तो भाई साहब उनको जो थिएटर है उनको तो परमानेंटली ताला लग जाएगा। ये लोग जब तक नेपोटिज्म को बढ़ावा देते रहेंगे, अपना रिपीटेड कंटेंट लाते रहेंगे, कॉपी करते रहेंगे, मतलब साउथ मूवीज की जो है ये रीमेक बनाते रहेंगे, खुद का कुछ नहीं सोचेंगे, तो भाई साहब इनका कुछ भी नहीं हो सकता। इनको समझना होगा कि अपने इस घटिया प्रोपेगेंडा से बाहर निकलना है और जनता को क्या देखना है, उनके अकॉर्डिंग इनको मूवीज बनानी होंगी, उनके एंटरटेनमेंट के अकॉर्डिंग उन्हें अपने आप को ढालना होगा। देखो टाइम के अकॉर्डिंग अगर अपने आप को चेंज नहीं करोगे तो टाइम बर्बाद कर देगा। नाइनटीन एटीज़ की मूवीज का रीमेक बना के उनको वापस कॉपी करके डबल मीनिंग बातें लाके, वैसे डायलॉग लाके, फर्स्ट और सेकंड क्लास के राइम्स को डायलॉग की तरीके से हमारे सामने रिप्रेजेंट करके, या जो कॉमेडी जो नाइनटीन एटीज़ में हुआ करती थी वो हमारे सामने लाकर, इससे काम नहीं चलेगा। ये सब चीजें बंद करनी पड़ेंगी। जैसा कि मैंने कहा, देखो KGF chapter 2 ये मूवी जो है वो डिजर्व करती है कि आप लोग जाके इसको थिएटर्स में देखें। आप किसी भी तरीके से पायरेसी को सपोर्ट मत करना, इसको कहीं से भी डाउनलोड मत करना यार। ये सच में यार आप जाओगे तब थिएटर के लिए बनी होती है, इसको एक्सपीरियंस करोगे सच में यार। जो इस बार होने वाला है हाउसफुल ही जाने वाला है, क्योंकि यार इसका जिस तरीके से इंतजार था, जैसे इसने धावा बोला है, 125 मिलियन व्यूज इसने क्रॉस कर दिए, रिकॉर्ड बना के रख दिया भाई साहब, कम नहीं होता। अब देखने वाली बात है कि जब बाहुबली 2 आई थी तो उसने जो रिकॉर्ड तोड़ कमाई की थी उसको ये कैसे पीछे छोड़ती है या फिर कहां तक रहती है। अब देखो यार बराबरी करने में, मतलब कंपैरिजन करने में थोड़ा अच्छा लगता है कि हाँ यार थोड़ा एंटरटेनिंग बना रहना चाहिए अपना माहौल भी। तो आप क्या सोचते हैं इस चीज के बारे में, तो कमेंट बॉक्स में आप लिखकर अपनी राय बता सकते हैं। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।